हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हम इस चैनल पर फूड हेल्थ से रिलेटेड वीडियो डालते रहेंगे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज की हमारी इस वीडियो का टोपिक रहेगा प्याज प्याज एक ऐसी सामगरी है जिसके बिना कोई भी वेंजन क्यों न हो जो अदूरा सा लगता है प्याज खाना ज्यादातर लोगों को पसंद होता है लोग इसे सलाज में कच्चा लेते हैं वहीं जिछातर सबजीयों या वियंजनों में प्याज का इस्तिमाल तड़का लगाने के लिए किया जाता है लेकिन कि आप जानते हैं कि खाने में जाएक बड़ा देने वाला प्याज सिर्फ ऐस्वाद बड़ा देने वाली सामगरी नहीं है इसके बहुत से लाब है बूंदे डालने से खुन आना बंद हो जाता है। 3. कच्चा प्याच खाने से गर्मियों में लू नहीं लगती। अगर किसी को लू लग जाए तो प्याच का रस पीने या उसे तलवे पर मलने से रहत मिलती है। 4. जोड़ों में दर्द हो तो सरसोक के तेल में प्याच का रस मिला कर लगाने से फाइदा हो सकता है। 5. प्याच के रस की कुछ बूंदे कान में डालने से कान के दर्द में रहत मिलती है। दर्द होने पर रूई की मदद से प्याज के रस की कुछ बुदों को कान में डालने की सला दियाती है 6. बरबर मातरा में प्याज का रस और शेहत मिलाकर खाने से सर्दी, खासी और बुखार में रहत मिलती है साथवा, प्याज खाने से गेस्ट्रिक सिंड्रोम और कबज में फाइदा होता है प्याज में मौजूद फाइबर पेट साफ करने का काम करते है आठवा, प्याज त्वचा और बालों के लिए भी बेहुत गुनकारी है जेतुन के तेल में प्याज का रस मिलाकर चेहरे पर लगाने से पिंपल्स यानि मुहासों से राहत मिलती है नवा, प्याज समय से पहले होने वाली जुर्णियों को भी कम करता है त्वचा को जवान और स्वस्त रखता है दसवा, जू एवं बालों के जड़ने से छुटकारा पाने के लिए बालों की जड़ों में प्याज का रस लगाना चाहिए ग्यारवा, अगर किजी को नींद ना आने की विमारी है तो प्याज खाने से जरूर फाइदा मिलेगा बारवा, सिर दर्द के लिए भी प्याज का इस्तिमाल किया जा सकता है तीन चमच पानी में एक चमच प्याज का रस और चीनी मिला कर खाने से आराम मिलेगा तेरवा, प्याज खाने से दात और मूग के दर्द से भी राहत मिलती है चौदा, पिरियेड के दोरान होने वाली समस्याओ से निजात पाने में बयाज बहत असरदार है पिरियेड शुरू होने से पहले कच्चा पियाज खाने से फाइदा होता है पंदरवा, पियाज के रस्ट से बालों की मालिश करने पर बाल जणने बंध हो जाते हैं साथ ही डेंडरफ से भी छुटकारा मिलता है। सोलवा, प्याज में क्रोमियम पाये जाता है। जो शुगर को कंट्रोल करने के साथ ही ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक रखता है। सत्रा, रोजण हम जिन सबजीओं का इस्तमाल करते है उनमें से ज़्यादतर में क्रोमियम बिल्कुल नहीं पाये जाता है। ऐसे में प्याज खाना आपके लिए और भी ज्यादा जरूरी हो जाता है। 18. प्याट शरीर में ब्लेट को जमने से रोखने का काम करता है 19. प्याट से हाट अटेक का खत्रा कम हो जाता है ये नेचुरल ब्लेट थिनर है 20. डाइट में प्याट शामिल करने से शरीर का कोलेस्टरल लेवल कंट्रोल में रहता है अगर आपको किसी और टोपिक पर वीडियो चाहिए तो प्लीज नीचे कमेंट कर दीजिए हम आगे भी ऐसी बहुत सारी वीडियो लाते रहेंगे तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में